वेलकम तो फिशिंग क्लब योटूब चनल दोस्तों चलिए आज फिक ठंडी के लिए एक अच्छा सा बैट लेकर सिंपल सा बैट है अगर आप ये बैट बनाएंगे अगर आप ये वीडियो हेंडिंग तक आप देखेंगे तो जरूर इंशालला मचली पकड़ेंगे देखि में इंशालला बड़ी सी बड़ी मचली पकड़ेंगे और फिशिंग भी अच्छा हुए क्योंकि ठंडी में ना के बरबर होग बैट खाती है मचली ना के बरबर इसलिए थोड़ा ऐसा बैट लेकर आना पड़ता है कि मचली खा सके अभी जो इमेज आप देख रहे हैं ये मचली हमने पकड़ा है हमारी ग्रूब गई थी पकड़े हैं एक से चार मचली पकड़े हैं तो ये किस में पकड़े हैं किस ग्राउन बेट में पकड़े हैं किस मसाले में पकड़े हैं मैं ये भी नेक्स्ट वीडियो अप्लोड करूँगा क्योंकि ये ठंडी में जो मैं अ करना हैcía उसको भूब कैदल नहीं मैं आपको बताओंगा और वीडियो मैं ःख फिसंग कीया है। छुले दोस्तों अभी जो भी लोग मेरा सबस्क्रेब करें चैनल वीडियो कम्प्रीट कीजिए पðसंथे आप उगे वाच कर रहे हैं उन्हें रिक्वेस्टे के चानल सब्सक्राइब कीजिए बेल की इकंटी दबाईए जो भी नोटिफिरिशन आएगा तो आप उससे फैदा उठा सके जो ड़ो वीडियो अप्लोड करेंगा उसका फैदा उठा सके चलिए आप बैट बनाएंगे इसमें जाद पाहिला आप लेना है कम से कम पारलीजी बिसकेट जो आता है उसका पौडर पारलीजी बिसकेट कम से कम दो पैकेट ले लिजिए दस रुपए वाला या पांच रुपए वाला दो पैकेट लेके पौडर बना लीजिए उसको हो गया दोस्तों एक इसके बाद आप लेना है milk powder जो दूद बनता है milk powder होता है उसको ले लीजिए 50 gram ज्यादा नहीं 50 gram लीजिए उसके बाद तीसरी चीज़ है दोस्तों इसमें इस्तेमाल होती है हिंग हिंग लेना है आपको कम से कम 10 gram 10 gram हिंग जरूरी है 10 gram ले लीजिए पौडर ले लीजिए या घटवला हिंग लेजिए मैं सारे इमेज डल के बताओंगा आप उसको लेकर इस्तेमाल कीजिए क्योंकि हिंग डलना जरूरी होता है इस टाइम के लिए चवती चीज़ कपौर खिचरी उसका पौडर बना लीजिए वो भी इमेज डलता हूंगे वो तो कम रेट है बहुत कम रेट में मिलता है कि पंसरी के दुकान में जाएंगे आप तो बहुत कम रेट में पलता है उसको ले लिजिए पांचवी चीज़ है भात पलाओ राइस और उसमें चना डालिए चना डाल के बैल कीजिए आप बैल करके जो भी चीज मैं आपको बताया हूँ जो बैल हुँ भात्पला और चना डाल के बैल कीज़े कम से कम 100 g रईस डालIए आप जो भी आप रईस डालना चाहते हैं रईस डालिए कम से कम 100 g उसमें 10 g से 20 g डालिए बैल कर लीज़े उसके बाद ये सारी चीज जो बताया हम हो उसमें कपुर खिजरी और हिंग कपुर खिजरी डालिए पौडर डालिए थोड़ा रोष्ट कीजिए उसमें बताया हम दस ग्रम हिंग दस ग्रम हिंग डालिए उसमें थोड़ा जादा ही रोष्ट कीजिए उसके बाद आप सारी चीजे भात पलाव पे मिक्स कर लीजे भात पलाव पे मिक्स करके आप गूनना चाहिए जिसे आटा बनता है उसमें थोड़ा बचा कर आप ग्राउन बेट कर सकते हैं करके हुक को लगा के फिशिंग कीजे इसका बहुत बढ़िया रिजल्ट है बहुत में नहीं है तो मुझे वाटसाप नमबर पे काल कीजिए मैं इंशाला बता हूंगो ओके दोस्पों तेक्यों